हेलो एवरीवन, आंतरिक को इंग्लिश में क्या कहते हैं ये आज के वीडियो में जानेंगे। आंतरिक को इंग्लिश में internal, इंटीरियर, इनर, इनवर्ड या डोमेस्टिक कहते हैं। एक एग्जांपल से समझते हैं इसे। External causes become operative through internal causes. उदाहरण, बाहरी कारण आंतरिक कारणों से सक्रिय हो जाते हैं। इसी के साथ आज के वीडियो में इतना ही। Thank you so much for watching my video.